बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to my channel. नाज़रीन, आज भी मैं हमेशा की तरह आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे टिप्स लेकर हाजिर हुई हूँ। मेरे इन टिप्स का मकसद सिर्फ यही है कि आप लोग घरेलू जुगाड़ लगाएं और महंगाई के इस दौर से अपने बहुत से पैसे ज़ाया होने से बचाएं, जो आपके प्यारों के काम आ सकें। इन टिप्स से आपके बहुत से मुश्किल काम आसान हो जाएंगे। मतलब जिन कामों को करने में आपको घंटों लगते थे, वही काम अब मिनटों में होने वाले हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक लाजमी देखें और इन टिप्स से फायदा उठाएं। तो चलें शुरू करते हैं अपनी पहली टिप बिना टाइम ज़ाया किए। आपने अक्सर देखा होगा कि सर्दी में हम अपने बच्चों बड़ों को सर्दी से बचाने के लिए शहद का इस्तेमाल लाजमी करते हैं। आजकल वैसे भी हर चीज़ में मिलावट हो रही है, मार्केट में भी शहद में मिलावट बहुत आम सी बात है। आज मैं आपको इसका बहुत ज़बरदस्त और आसान सा हल बताऊंगी, जिससे आप घर में ही शहद की पहचान कर सकेंगे कि ये शहद असल है या फिर मिलावट वाला। तो शहद का टेस्ट करने के लिए हम लेंगे एक बॉल में पानी, फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा शहद। पानी आपने रूम टेम्परेचर का लेना है, ना ठंडा होना चाहिए और ना ही गर्म। अब हम इस पानी को 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो 10 मिनट के बाद हम आपसे ही मिलते हैं। तो हमारे 10 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे हमने शहद को पानी में डाला था, अभी भी ये वैसे का वैसा ही है। अगर ये पानी में खुद से हल हो जाता तो इसमें मिलावट होनी थी। जो शहद पानी में खुद से हल ना हो वो असल शहद होता है। ये शहद भी पानी में खुद से हल नहीं हुआ। अगर हल हो जाता तो इसमें भी मिलावट होती। मिलावट वाली चीजें वैसे भी हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती, और अगर हम अपने छोटे-छोटे से बच्चों को मिलावट वाला शहद दें तो वो कई बीमारियों में मुब्तला हो सकते हैं। इसलिए मिलावट वाली चीजों से खुद भी बचें और अपने बच्चों को भी बचाएं। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह 100% मिलेगा। नाज़रीन, आज की मेरी ये टिप सर्दियों से रिलेटेड है। तो इस टिप को बनाने के लिए आपने एक बॉल में डालनी है वैसलीन 1 टीस्पून। ये तो सर्दियों में हम सबके घर में मौजूद होती है। फिर हम इसमें डालेंगे सेम क्वांटिटी में बेकिंग सोडा। जितनी आपने वैसलीन डाली है इतना ही आपने बेकिंग सोडा डालना है। अब हम इन दोनों चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जितना मैंने आपको बताया है इसी के हिसाब से आपने इनकी मिकदार रखनी है, कम या ज्यादा बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फिर इसका अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। फिर आप शिकायत करते हैं कि हमें इसका रिजल्ट नहीं मिला। आपने इन दोनों चीज़ों को इतनी अच्छी तरह से मिक्स करना है कि इसका कोई भी पार्ट अलग-अलग ना हो। तो ये मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लेमन जूस। लेमन जूस आप फ्रेश भी इस्तेमाल कर सकते हैं और स्टोर किया हुआ भी। अब हम फिर से इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। सर्दियों में अक्सर हमारे हाथ पाँव की स्किन डार्क हो जाती है, फिर हमारे हाथ पाँव देखने में भी बहुत अजीब से लगते हैं, लेकिन ये क्रीम आपके हाथों पाँव को बिल्कुल भी डार्क नहीं होने देगी। इस तरह से थोड़ी सी क्रीम की मिकदार को आपने अपने हाथों और पाँव पर लगाना है और फिर हाथों से मसाज भी करना है। और आपने जोर जोर से मसाज नहीं करना कि आपके हाथों पाँव पर रैशेज हो जाएं। और एक बात का आपने ध्यान लाजमी रखना है कि इस क्रीम को आपने फेस पर अप्लाई नहीं करना, क्योंकि ये क्रीम सिर्फ हाथों और पाँव के लिए है। हाथों और पाँव की स्किन सख्त होती है, इसलिए आपने सिर्फ हाथों पाँव पर इस क्रीम को लगाना है, क्योंकि फेस की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है। और हमने इसमें बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया है। आपने सिर्फ इस क्रीम का इस्तेमाल तीन मिनट तक करना है, ना इससे ज्यादा और ना ही कम। हफ्ते में सिर्फ दो दिन इसका इस्तेमाल करें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। अब मैं आपको अपना हाथ साबुन से धोकर दिखाती हूँ। आपने भी किसी अच्छे से साबुन से हाथ धोना है। तो ये देखें, एक दफा के इस्तेमाल से मेरा हाथ कितना फेयर एंड शाइन हो गया है। और अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो आपके हाथ गोरे गोरे से हो जाएंगे। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। नाज़रीन, ये टिप मेरी बहुत ही amazing और यूनिक है। ऐसी टिप आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। आपने अक्सर नोट किया होगा कि इस तरह का प्लास्टिक रैप हम खानों वगैरह को ढांपने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ना तो इसका सिरा मिलता है और ना ही इससे अच्छी तरह से फूड कवर होता है। आज मैं आपको इसकी ज़बरदस्त सी टिप बताऊंगी जिससे ये बहुत आसानी से कवर करेगा और इसको काटना भी बहुत आसान हो जाएगा। इस तरह से आपने अपने खाने वगैरह को कवर करना है और फिर इस प्लास्टिक फूड रैप को बल देकर काट लें तो ये बहुत आसानी से कट जाएगा। इस तरह से अब आप इसको फोल्ड करके रख दें। इसका सिरा ढूंढने में अब आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। अब आप इसको जैसे मर्जी और जहां पर मर्जी रखें, इससे आपके kitchen की बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
नाज़रीन, ये टिप मेरी बहुत ही यूनिक है। तो इस टिप को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं ऑरेंज के कुछ छिलके। इनके हम छोटे छोटे से टुकड़े कर लेंगे। आपने अक्सर देखा होगा कि सर्दियों में धूप ना होने की वजह से हमारे कमरों में, हमारे वॉशरूम्स वगैरह में अजीब तरह की स्मेल आना शुरू हो जाती है, जो हमें बहुत ज़्यादा नागवार सी महसूस होती है। वैसे तो बाजार में बहुत से रूम फ्रेशनर्स आए हुए हैं, लेकिन बहुत से लोग इनको अफोर्ड नहीं कर सकते। आज मैं आपको बहुत ज़बरदस्त रूम फ्रेशनर बनाकर दिखाऊंगी जो 100% आपको फायदा देगा। तो सबसे पहले हम लेंगे एक तवा, इसको गैस स्टव पर रखकर हम इस पर थोड़ा सा पानी डालेंगे और फ्लेम को ऑन कर देंगे। फिर हम इस पर डालेंगे ऑरेंज के छिलके, जिनको हमने छोटा छोटा सा किया था। अब हम इनको एक से दो मिनट तक पकाएंगे। रूम फ्रेशनर्स तो वैसे भी केमिकल से तैयार किए जाते हैं, जिन पर हम एतबार नहीं कर सकते कि ये हमारी सेहत के लिए अच्छे हैं या फिर नहीं, लेकिन जो हम घर में चीजें तैयार करते हैं उनका क्या कहना, क्योंकि वो केमिकल से पाक होती हैं। अब हम यहाँ पर इसमें डालेंगे थोड़ा सा टेलकम पाउडर। ये आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं जो आपको पसंद हो या फिर जिसकी खुशबू आपको बहुत अच्छी लगती हो। ये मैंने हाफ टेबल स्पून के करीब डाला है। अब हम इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें डलियां ना बन जाएं। तो एक से दो मिनट तक हमें मिक्स करना पड़ेगा। तो मिक्स करके हम आपसे मिलते हैं। तो ये देखिए व्यूवर्स, हमने इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इन चीजों को छान कर किसी बॉल में डालेंगे और फिर ठंडा करके स्प्रे वाली बोतल में डालकर आपको दिखाते हैं। तो ये देखें नाजरीन, हमारा जबरदस्त सा रूम फ्रेशनर बनकर रेडी हो चुका है। अब आप इस स्प्रे को अपने रूम्स, डाइनिंग एरिया और अपने kitchen वगैरह में ये स्प्रे करें, आपके घर से किसी भी किस्म की बैड स्मेल नहीं आएगी। और हाँ, आप इस स्प्रे को अपने बाथरूम्स में भी कर सकते हैं, इससे आपके बाथरूम्स भी खुशबू से महक जाएंगे। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। नाजरीन, आज की मेरी ये टिप बहुत ही ज़बरदस्त है। ये सर्दियों से रिलेटेड है। आपने अक्सर देखा होगा कि जो हमारी वूल की शाल या फिर जर्सियां अपर वगैरह होती हैं, इन पर बहुत जल्द बुर आ जाती है, जिनको फिर साफ करना बहुत मुश्किल होता है। आज मैं आपके साथ बहुत ज़बरदस्त टिप शेयर करूंगी जिससे आप बहुत आसानी से अपनी जर्सियों, शॉल, अपर्स वगैरह से बुर को उतार सकेंगे और इस पर आपकी बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगी। तो इसके लिए आपने लेना है एक इस तरह का स्पंज जिससे हम बर्तन साफ करते हैं। इसके ग्रीन वाले पार्ट से आपने इस जैकेट पर रब करना है ये बहुत पुरानी जैकेट है, हम जिसका इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन मैं सिर्फ आपके साथ इसकी टिप शेयर कर रही हूँ ताकि आपको इससे फायदा हो। अगर सर्दियों के कपड़ों पर बुर आ जाए तो हमारे कपड़े ही बेकार हो जाते हैं, फिर उनको पहनने का दिल भी नहीं करता, जिस वजह से फिर हम उनको बेकार समझकर फेंक देते हैं। लेकिन आप इस टिप को फॉलो करके अपने बहुत से पुराने कपड़े ज़ाया होने से बचा सकते हैं, जिस पर आपके बहुत से पैसे भी ज़ाया होने से बच जाएंगे। तो ये देखें कितना ज्यादा बुर इस स्क्रबर के साथ उतरा है। अगर आपके घर में ये स्क्रबर नहीं है तो आप स्टील के स्क्रबर के साथ भी बुर को उतार सकते हैं। स्टील का स्क्रबर नया होना चाहिए और हाँ, अगर आप स्टील का स्क्रबर इस्तेमाल करें तो हल्के हाथों से अपने कपड़ों पर रब करें ताकि आपके कपड़े इससे खराब ना हो जाएं। इस जैकेट के बाजुओं पर ज्यादा बुर थी जिसको हमने साफ कर लिया है। आप भी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।